नमस्कार दोस्तों, आज हम पावर आफ 9E5 के बारे में जानने जा रहे हैं और 9E5 एक वेश्ट अंटी ऑक्सिडेंट है, यह हम सब लोग जानते हैं, हजारों लोगों ने इसको महसूस किया है लेकिन आज हमें इसका एक और जवर्दस पावर मैं दिखाने जा रहा हूँ, एक डेमो के फूप उसके लिए हमें जरूरत होती है, 9E5 के एक पाउच की और एक कैमिकल की और चावल के कुछ दाने और पानी उसमें सबसे पहले हम एक काच की ग्लास में चावल के कुछ दाने डालते हैं, सफेद कलर के उसमें हम थोड़ा सा पानी डालते हैं और पानी न'sले कि हमारे सरीर में अलड़ी साठ परसेंट, 70% पानी होता है अब शरीर में ये जो और्गन्स हैं, जो हमारे अंदर और्गन्स हैं, उसमें हम जो भी केमिकल्स, वालब खाने पीने के साथ में, केमिकल्स, टॉक्सिन्स, और धेर सारी ऐसी डिसीजेज, जो आजकल के खाने के थू हो रही है, वो अल्रेडी अंदर जा रहा है, और ये सब और अगर हम यह देखें कि यह सरीर के इंदर दुस्परहाओ हैं, तो हम जो भी खाना खा रहे हैं, उसके थूप हम पेस्टी साइड्स, दूद में ऑक्सीटोसिन, और जितने भी हम केमिकल्स वाले फूड हैं, फास्ट पूड हैं, अल्कोहल वह सब मतलब ले रहे हैं, और उस जाली, अब अगर हम देखें कि इसका क्या दुस्त प्रवाव होता है हमारे सरीर में, आप देखेंगे कि कुछ ही सेकेंड्स के अंदर इसके अंदर जो भी चावल के दाने थे और पानी वो पूरी तरीके से काला हो चुका है, जो भी चावल के दाने थे, अगर हम इने एक चमत से निकाल के देखें, देखें, पूरी तरीके से चावल के दाने इकाले पड़ चुके हैं, अब ये कैसे नॉर्मल हो सकते हैं, और इस तरीके से काले पड़ चुके हैं, और इनको साफ पानी में भी धोया जाया तो इनको नहीं प्योर किया जा सकता है, लेकिन अब ये पुछ हंस इसमें डाले और उसके बाद में हम देखेंगे एक चमतकारिक रिजल्ट कि जो पानी पूरी तरीके से काला हो चुका था अब उसका कलर चेंज होने लगा है और अच्छी बात यह है कि वह विदिन कुछ सेकंड्स अच्छी बात यह है कि जो भी चाबल पूरी तरीके से कले पड़ चुके थे अगर आप देखेंगे जो चाबल पूरी तरीके से काले पड़ चुके थे अगर आप देखेंगे अगर आप देखेंगे पूरी तरीके से काले पड़ चुके थे अगर आप देखेंगे पूरी तर कुछ seconds के अंदर वापस से सफद हो चुके कि अच्छी बात है की हम फिर से chemical या toxins नहीं लेंगे हम जो भी खाना खाएंगे उसके through chemicals या toxins जाना sure है अब इसके लिए हम क्या करते हैं कि हमने फिर से इसकी कई drop इसमें डाले और कितना भी drop डालने के बाद में अब देखेंगे ये पूरे तरीके से काला पड़ और वापस से पूरे chemical को एब्सौर करके ये पूरे तरीके से वाइट हो चुका है और इसके बाद में अगर हम ये पूरी कांच की बाटल भी अगर इसमें डाल देंगे मलाब पूरी सीसी बूड़ देंगे तो ये चाबल काले नहीं हो पाएंगे तो रियली फ्रेंट्स जो 95 है वो एक ऐसा चमतकारी प्रोड़क्ट है एक ऐसा जवर्दस प्रोड़क्ट है जिसके लाइफ में हर विव्ति की लाइफ में कई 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 फाइदे है तो थैंक्स टू 95